नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं टकेश्वर साहू, आपके गणित का शिक्षक, स्वागत करता हूं Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस के इस प्लेटफॉर्म पर। तो देखिए बच्चों, अभी क्या है कि दो तीन सालों से आप लोगों की पढ़ाई एकदम रुक सी गई है। कारण आप सभी लोगों को पता है कि कोरोना कोरोना के चलते हुए आप नियमित रूप से विद्यालय स्कूल नहीं जा पा रहे थे। ऑनलाइन क्लासेस हो ज़रूर रही थी, लेकिन उसमें भी कई प्रकार की समस्याएं आ रही थी। कहीं पर नेटवर्क का इशू है, कहीं पर और कुछ प्रकार की समस्याएं हैं, जिसके कारण आप लोगों का बेसिक एकदम कमज़ोर सा हो गया है। अब हम कक्षा दसवीं में पहुंच गए हैं। चूँकि कक्षा दसवीं जो है बोर्ड परीक्षा है, क्या है? बोर्ड परीक्षा है। आप लोगों को ऑफलाइन ही पेपर देनी है, ऑनलाइन का ज़माना ख़त्म हो गया। अब हम क्या करें? तो आप लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे Abhipsa टीम ने आप सभी लोगों के लिए एक ऐसा कोर्स लॉन्च किया है जिसमें आप अपने सारे टॉपिक्स को, सारे चैप्टर्स को, सारे यूनिट्स को पढ़ पाएंगे, यहाँ तक अपने सारे डाउट्स को क्लियर पर क्लियर कर पाएंगे। तो देखिए बच्चों, आज इस वीडियो में हम अपना जो कक्षा दसवीं विषय गणित के अंतर्गत पढ़े जाने वाले संपूर्ण पाठ्यक्रम की बात करने वाले हैं। इसमें हम ये देखेंगे कि हमें कक्षा दसवीं विषय गणित में कौन-कौन से अध्याय, कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने को मिलेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के बच्चों, आज का जो वीडियो है वो हम स्टार्ट करते हैं। तो <clears throat> जो एस सी ई आर टी द्वारा हमारे लिए संपूर्ण पाठ्यक्रम बनाया गया है उनको हम देखने वाले हैं। इसमें हमें आठ यूनिट दिए जाएंगे, आठ यूनिट दिए जाएंगे साल भर के लिए। उन आठ यूनिट को पढ़कर हमें अंतिम में एक परीक्षा भी देनी है, उसको उत्तीर्ण भी करना है। तो उन आठ यूनिटों को हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बच्चों, ये है हमारा इकाई एक। क्या है इकाई एक? इकाई एक को हम कहते हैं बीजगणित। बीजगणित के अंतर्गत हम पांच चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं? पांच चैप्टर्स अलग-अलग प्रकार से। तो इन चैप्टर्स को हम पहले देख लेते हैं। सबसे पहले हम अध्याय एक को पढ़ेंगे, जो कि है हमारा अध्याय एक बहुपद। बहुपद के बारे में हम पढ़ लेंगे, उसके बाद हम अपने अध्याय दो में जाएंगे। हम इसको पूरा सीरीज से पढ़ने वाले हैं, क्योंकि जो अध्याय दो है वो अध्याय एक से संबंधित है। क्या है अध्याय दो? अध्याय एक से संबंधित है। तो हम पुनः इसको क्या पढ़ेंगे? सीरीज वाइज पढ़ेंगे। पहले हम अध्याय एक बहुपद को पढ़ेंगे, फिर हम अध्याय दो में आएंगे, जो कि हमारा दूसरा अध्याय है वो है दो चर वाले रैखिक समीकरण। फिर हम अध्याय तीन की बात करेंगे। अध्याय तीन में हम पढ़ेंगे एक चर का द्विघात समीकरण। इस द्विघात समीकरण में हम सूत्र विधि से हल करना भी सीखेंगे, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। फिर हम अगला पढ़ेंगे अध्याय चार। अध्याय चार जो कि हमारा है वो है समांतर श्रेणी। इसमें हम श्रेणियों के बारे में पढ़ेंगे। समांतर श्रेणी में हम एनवा पद ज्ञात कर लेंगे, अंतिम पद ज्ञात करना, विभिन्न प्रकार के पदों के बारे में भी समांतर श्रेणी के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं। फिर अंतिम में हम बच्चों पढ़ेंगे अनुपात एवं समानुपात। क्या पढ़ेंगे? अनुपात एवं समानुपात। जो हमारा अध्याय पाँच है वो इकाई एक का अंतिम चैप्टर, अंतिम अध्याय होगा अनुपात एवं समानुपात। इसमें हम अनुपात और समानुपात के बारे में जानेंगे और उन प्रश्नों को हल करना सीखेंगे जो अनुपात और समानुपात से संबंधित होते हैं। तो इकाई एक में आपको पांच चैप्टर्स इतने प्रकार के पढ़ने होंगे, ठीक है बच्चों। फिर अगला हम पढ़ेंगे वो होगा हमारा इकाई दो। इकाई दो को हम कहते हैं निर्देशांक ज्यामिति। क्या कहेंगे? निर्देशांक ज्यामिति। इसमें आपको दो चैप्टर पढ़ना है। कितने चैप्टर पढ़ना है? दो चैप्टर पढ़ना है। जो हमारा पहला चैप्टर होगा वो होगा निर्देशांक ज्यामिति। क्या होगा? निर्देशांक ज्यामिति। और ये क्रम से चले तो ये अध्याय नंबर होगा छः, चैप्टर नंबर होगा सिक्स। लेकिन ये इकाई दो का, इकाई दो का पहला अध्याय होगा निर्देशांक ज्यामिति। फिर हम पढ़ेंगे अध्याय सात। अध्याय सात में हम पढ़ने वाले हैं ग्राफ को, आलेख को। इसमें हम ग्राफ से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रश्नों को हल करने वाले हैं। फिर हम पढ़ेंगे इकाई तीन वाणिज्य गणित। ये जो वाणिज्य गणित है वो बैंकिंग से संबंधित होते हैं। हम दैनिक जीवन में बैंक जाते हैं, उन बैंक से संबंधित प्रश्नों को यहाँ पर हम करने वाले हैं बैंकिंग एवं कराधान से। तो हमारा जो आठवां नंबर का चैप्टर होगा, अध्याय आठ होगा, वो होगा बैंकिंग एवं कराधान। फिर हम पढ़ेंगे इकाई चार। इकाई चार में हम पढ़ेंगे त्रिकोणमिति के बारे में। किसके बारे में? त्रिकोणमिति के बारे में पढ़ेंगे। ये जो इकाई चार है इसको भी दो चैप्टर्स में बांटे गए हैं, अलग-अलग चैप्टर्स में। जैसे कि यहाँ पर है अध्याय नौ। अध्याय नौ में हम पढ़ने वाले हैं त्रिकोणमिति समीकरण एवं सर्वसमिकाएं। त्रिकोणमिति के बारे में आपने कक्षा नौवीं में भी पढ़ा है, कक्षा दसवीं में भी पढ़ा है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर पुनः कक्षा नौवीं से स्टार्ट कराऊंगा ताकि आपका जो बेसिक है वो स्ट्रांग हो, ठीक। फिर हम अगला पढ़ेंगे अध्याय दस। अध्याय दस में हम पढ़ेंगे ऊंचाई एवं दूरी। ऊंचाई एवं दूरी ये भी किससे? त्रिकोणमिति अनुपात से, त्रिकोणमिति अनुप्रयोग से। तो अध्याय नौ और अध्याय दस ये दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं, तो हम इन दोनों अध्यायों को इकाई चार के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं। इकाई चार है हमारा त्रिकोणमिति। फिर बच्चों अगला जो हमारा इकाई है वो है ज्यामिति, इकाई नंबर पाँच। इकाई पाँच है हमारा ज्यामिति। इसके अंतर्गत हम तीन चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं। हमारा अध्याय ग्यारह होगा ज्यामिति आकृति एवं समरूपता, हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। फिर हम अध्याय बारह के बारे में पढ़ेंगे जो कि है हमारा वृत्त एवं स्पर्श रेखाएं। वृत्तों के बारे में आपने कक्षा नौवीं में भी पढ़ा है, इसको आप पुनः पढ़ने वाले हैं। हम उसको पूरा बेसिक से जानेंगे हर चीज़ों को। फिर हम अंतिम में पढ़ेंगे जो हमारा इकाई पाँच का अंतिम चैप्टर होगा वो होगा ज्यामिति रचनाएं। इसमें हमें प्रत्येक वर्ष पाँच अंकों लिए, अंकों के लिए प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें क्या होता है कि हमें एक कथन दे दिया जाता है, उसको हमें एक डायग्राम बनाना पड़ता है और उसमें हम जो जो काम किए रहते हैं उसको लिखना होता है। हम एक परिगत वृत्त की रचना करते हैं ज्यामिति रचनाएं में, ठीक। तो इकाई पाँच में आपको तीन चैप्टर्स पढ़ने हैं। फिर अगला हम पढ़ेंगे इकाई छः। क्या पढ़ेंगे? इकाई छः। इकाई छः में आपको केवल और केवल एक ही चैप्टर्स पढ़ने हैं, अध्याय चौदह। ये है गणितीय कथनों की जांच। हमें कोई कथन दे दिए जाएंगे, उन कथनों की जांच करना हम सीखने वाले हैं इस अध्याय में। फिर हम पढ़ेंगे इकाई सात। इकाई सात हमारा होगा क्षेत्रमिति। क्या है? क्षेत्रमिति। तो इकाई सात में भी आपको एक ही चैप्टर्स पढ़ने हैं, अध्याय पंद्रह। ये है ठोस आकृतियों का पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं अध्याय पंद्रह में। फिर हम अंतिम में पढ़ेंगे, जो हमारा अंतिम होगा वो होगा इकाई आठ। क्या है ये? अध्याय सोलह, आंकड़ों का विश्लेषण। इसमें हमें कोई डेटा दे दिए जाएंगे, उनका हमें कभी बहुलक ज्ञात करने को लिए कहा जाएगा, कभी हमें माध्यिका ज्ञात करने के लिए कहा जाएगा। तो इकाई आठ में हमें केवल एक चैप्टर्स पढ़ना है, आंकड़ों का विश्लेषण। तो इस प्रकार से बच्चों आपको आठ इकाई आठ यूनिट पढ़ने हैं और चैप्टरों की संख्या यहाँ पर हो जाएंगी कितने? सोलह। तो सोलह चैप्टर पढ़ने हैं और आठ इकाई पढ़ना है। तो इतना हमारा है संपूर्ण पाठ्यक्रम। तो इस वीडियो में हमने जाना बच्चों कि हमें साल भर में कितने यूनिट्स पढ़ने हैं, कितने इकाई पढ़ना है। नेक्स्ट वीडियो में अपना अध्याय एक बहुपद वो स्टार्ट करेंगे, तो बने रहे हमारे साथ। Thank you class.